Welcome friends to our channel CA Dreams. तो मैं इस वीडियो में इंस्टीट्यूट का एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। इस नोटिफिकेशन को सी इंस्टीट्यूट ने 20 नवंबर 2020 में रिलीज़ कर दिया था, जो कि ठीक आपके एग्जाम के पहले रिलीज़ कर दिया था। और ये ऑप्शन हमेशा सी इंस्टीट्यूट एग्जाम के पहले स्टूडेंट्स को देती है कि आप अपना जो भी Observations है question पेपर से रिलेटेड सी एग्जामिनेशन में आप वो सबमिट कर सकते हैं। तो आप पढ़ सकते हैं, देखिए यहाँ पे जो नोटिफिकेशन का भी हेडलाइन है वो ये है, Observations of candidate on the question paper of CA examination November 2020। ठीक है, तो यहाँ पे आप अपना ऑब्जर्वेशन को सबमिट कर सकते हैं सी इंस्टीट्यूट को। इस नोटिफिकेशन में उन्होंने प्रोसेस बताया कि आप कैसे सबमिट कर सकते हैं। और ये वीडियो CA फाउंडेशन, इंटर और सीए फाइनल तीनों लेवल के स्टूडेंट्स देख सकते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी देखिए मेरा पर्पस भी यही है कि आपका एग्जाम स्टार्ट हो गया है और ये एग्जाम के समय पे रेलिवेंट है। तो आपका जो भी ऑब्जर्वेशन आप क्या करेंगे एग्जाम हॉल में तो आप किसी से डिस्कस नहीं कर सकते हैं ना, वहाँ पे आपको अपने बेस्ट जजमेंट ही यूज़ करना है, बेस्ट जजमेंट से ही आपको वहाँ पे आंसर करके आना है। वहाँ पे आप डिस्कस नहीं कर सकते, चाहे वो मिसप्रिंट हो, चाहे वहाँ पे लैंग्वेज का कुछ प्रॉब्लम हो, चाहे वहाँ पे कॉन्सेप्ट का कुछ प्रॉब्लम हो, वहाँ पे आपको अपना बेस्ट जजमेंट ही यूज़ करके आना है एग्जाम में और उसी से ही आपको आंसर करना है। तो आपको करना है कि अपना ऑब्जर्वेशन आप नोट कर लीजिए इकट्ठे सारा एक क्वेश्चन, मतलब आप इसको डेली बेसिस में भी मेल कर सकते हैं हर एग्जाम के बाद भी, और आप इकट्ठे भी सी इंस्टीट्यूट को मेल कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको अलग-अलग मेल करना होगा, आप सिंगल मेल में भी अपना सारा ऑब्जर्वेशन को सबमिट कर सकते हैं प्रॉपरली सेग्रीगेटेड करके, कि उनको ठीक से समझ में आए, सामने वालों को भी अंडरस्टैंडिंग में क्लियर हो, communication should be clear both way. तो आपको ध्यान वही रखना है। तो ये ऑप्शन हमेशा सी इंस्टीट्यूट देते आ रही है, आज से नहीं बहुत समय से, और बहुत स्टूडेंट्स को पता नहीं है, वो एग्जाम हॉल में पैनिक भी कर जाते हैं। मैं खुद देखा हूँ कि सी ए स्टूडेंट्स नहीं होता है वहाँ पे पैनिक कर जाते हैं कि अरे क्वेश्चन गलत आ गया, अभी क्या होगा, स्टेप मार्किंग मिलेगा नहीं मिलेगा, तो कैसे क्या होगा। टेंशन का कोई बात नहीं, आप अपना ऑब्जर्वेशन सबमिट कर दीजिए। अगर कुछ एरर रहता है तो इंस्टीट्यूट वहाँ पे स्टेप मार्क देता है, इंस्टीट्यूट की गलती होने पे वो स्टेप मार्क भी देता है अगर आप वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं तो। तो बेसिकली ये आपको एडवांटेज है आपका यहाँ पे, तो आप ऑब्जर्वेशन सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं प्रोसेस क्या है, आप अपने ऑब्जर्वेशन को कैसे सबमिट कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ आपको और क्लैरिफाई कर देता हूँ कि ये सिर्फ कैंडिडेट के लिए अवेलेबल है, ठीक है ना, ये आपके एक्सपर्ट्स के लिए अवेलेबल नहीं है। एक्सपर्ट्स मतलब जो एक सी एग्जाम में अपीयर नहीं कर रहे हैं, मेरे जैसे एक्सपर्ट्स जो यहाँ बैठ के ज्ञान दे रहे हैं बट वो एग्जाम नहीं दे रहे हैं या एग्जाम पास कर रखे हैं, या वो टीचर्स हो सकते हैं, फैकल्टीज हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, वो यहाँ पे अपना ऑब्जर्वेशन सबमिट नहीं कर सकता है। सिर्फ एक सीए स्टूडेंट जो कि नवंबर 2020 एग्जाम में अपीयर कर रहा है वही अपना ऑब्जर्वेशन सबमिट कर सकता है, अदर स्टेक होल्डर्स नहीं कर सकते हैं। तो आप नोट कर लीजिए। तो एक्साइटेड होने का कोई बात नहीं, यहाँ पे सीए स्टूडेंट्स भी करना और देखिएगा आगे इंस्टीट्यूट ने क्या क्या डिटेल मांगा है, जिससे वो क्रॉस चेक भी कर सकते हैं कि आप स्टूडेंट हैं कि नहीं और नवंबर 20 एग्जामिनेशन दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। तो चलिए अभी देखते हैं प्रोसेस क्या है। पहला प्रोसेस, आप ईमेल के थ्रू उनको फीडबैक दे सकते हैं, जो कि सबसे ईजी है, ठीक है। एक आप उनको लेटर भी भेज सकते हैं स्पीड पोस्ट से, ऑर्डनरी पोस्ट से नहीं भेज सकते हैं।
आपको स्पीड पोस्ट ही यूज़ करना है और एड्रेस यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, ठीक है, ये एड्रेस है, यहाँ पे आपको भेजना है। तो सबसे इजी होगा आप मेल के थ्रू भेजिए, exam feedback at the rate I C I dot in, ये मेल आईडी है, सिंपल है, आप यहाँ भेज सकते हैं। और इंस्टीट्यूट को टाइम फ्रेम भी होता है ना, तो यहाँ पे टाइम फ्रेम फिफ्टीन दिसंबर तक का है आपको, तो उनको पहुँच जाना चाहिए, रीच बाय। ये डिस्पैच नहीं, अगर आप लेटर भेज रहे हैं ना, लेटर भेज रहे हैं तो यहाँ डिस्पैच नहीं होना चाहिए, उनके पास पहुँच जाना चाहिए। तो अगर आप स्पीड पोस्ट भी कर रहे हैं तो माइनस तीन से चार दिन करके चलिएगा पंद्रह दिसंबर के पहले, और बेटर होगा आप मेल से ही भेजिए, तुरंत चला जाएगा पंद्रह तारीख को, कोई टेंशन की बात नहीं है। और लेकिन देखिए यहाँ पे आपका दो चार पाँच इन्फॉर्मेशन और ऐसे हैं जो आपको साथ में देना होगा अपने Observations के साथ में, तभी वो कंसिडर करेंगे इसको, अदरवाइज वो कंसिडर नहीं करेंगे आपके Observations को। आप अगर सिर्फ Observations भेज देते हैं अपना पूरा मेल पे लिख के और ये पांच डिटेल्स नहीं देते हैं जो नीचे यहाँ मेंशन किया हुआ है, तो कोई आपका वैलिडेशन नहीं है, कोई कंसिडर नहीं होगा। तो वो पांच आपका क्या डिटेल्स ऐसा है जो सी इंस्टीट्यूट ने मांगा है, आपका नाम मांगा है, आपको मेल पे अपना नाम स्पेसिफिकली मेंशन करना होगा, आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन करना होगा, आपको अपना रोल नंबर भी मेंशन करना होगा। देखिए फिर मेल आईडी चौथे नंबर पे, पांचवें नंबर पे मोबाइल नंबर। तो ये आपका जो इतना डिटेल ले रहा है साथ में यहाँ से क्रॉस वेरीफाई भी कर सकता है, इसीलिए ये सिर्फ कैंडिडेट के लिए ही ओपन रखा है, सबके लिए ये ओपन नहीं रखा है सी इंस्टीट्यूट ने। इसलिए आपका यहाँ पे पांच ऐसे डिटेल्स मांग लिए जिससे वो क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हैं। तो आप ध्यान रखिएगा जब आप ऑब्जर्वेशन भेजेंगे, आप इकट्ठे भी भेज सकते हैं, इंडिविजुअल मेल से अलग अलग सब्जेक्ट्स के भी आप भेज सकते हैं उनको अगर आपका ऑब्जर्वेशन है तो। और जब आप ऑब्जर्वेशन भेज रहे हैं तो स्पेसिफिकली आप मेंशन कीजिएगा here is the my here the details are as follow as required as required by you. तो वहाँ पे आपको मेंशन कर देना नेम ऑफ स्टूडेंट्स अपना, आपका नाम, registration number, roll number, mail ID और फ़ोन नंबर। और 15 दिसंबर इसका लास्ट डेट है दोस्तों, ध्यान रखिएगा 15 दिसंबर ही लास्ट डेट, उसके बाद वो एंटरटेन नहीं करेंगे। तो आपका जो भी Observations है आप 15 दिसंबर तक ही भेजिएगा उनको, ठीक है। और आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया तो आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, तो हमें काफ़ी अच्छा लगेगा। और नेक्स्ट वीडियो में और भी ऐसे इन्फॉर्मेशन के साथ हम आते रहेंगे आपके साथ, तो आप वीडियो शेयर करते रहें और आशा करते हैं कि आपका दिन अच्छा जाएगा। Thank you, thank you very much.